अगर आप water cans का यूज करते हैं तो आपको पता ही होगा कि इससे पानी निकलना कितना मुश्किल होता है वैसे ये होता है 20 लिटर का तो इसको उठाना भी मुश्किल है उसके बाद जो इसका जो dispenser होता है उसके उपर इसको उल्टा करके रखना पड़ता है और अगर dispenser नहीं है तो इसको उल्टा करके गिलास पे नहीं तो कोई बटन पे पानी निकलना पड़ता है बहुत ही मुश्किल होता है लेकिन हर मुश्किल चीज का असान हल ऑनलाइन पे मिल जाता है जैसे कि मुझे मिला तो ये है एक बहुत ही useful automatic water dispenser actually ये एक electric pump है और इसके अंदर rechargeable battery होता है आप इसको recharge कर सकते हैं और इसको सिर्फ water bottle के उपर लगाना है और एक button दबाते ही पानी यहां से निकलना शुरू हो जाता है और इसका दाम भी एकदम कम है मैंने लिया है ये 349 रुपीज पे आपको ये उससे भी कम दाम में मिल सकता है मैंने इसको खरेटने का best buy link इस वीडियो के description में दिया है लेकिन रुकिए उससे पहले देख लीजिए इसके अंदर क्या क्या है और इसको use कैसे करते हैं तो ये हो गया इसका box तो चलिए इसको करते हैं अभी unboxing तो ये हो गया automatic water dispenser electric pump उबर में ये वाला button है इसको दबाते ही पानी निकलना शुरू हो जाता है ये वाला हो गया इसका नीशे का हिस्सा ये bottle पे लगाना पड़ता है ये हो गया इसका सामने का हिस्सा यहाँ पे एक null लगना पड़ेगा तो लग गया है अभी इसको mobile charger से charge कर सकते हैं तो देखिए अभी ये charge हो रहा है और charging के time पे उपर में red light जल रहा है और यहाँ पे मेरा mobile charger लगा हुआ है उसके बाद ये बला हो गया null इसको लगाना पड़ेगा ऐसे तो देखिए ये लग गया है null उसके बाद नीचे यहाँ पर एक pipe लगाना पड़ेगा जो भी यहाँ पर दिया हुआ है तो pipe को यहाँ पर लगाना पड़ेगा ऐसे तो pipe लग चुका है अभी pipe को bottle पे डालना है और इसको उपर में लगाना है और इसके switch को on करना है इसको on करते ही इसके अंदर जो motor है जो pump है बो activate हो जाएगा और यह अचा लगा देखके तो अभी मैं इस नल को धोने वाला हूँ और इस pipe को भी धोने वाला हूँ उसके बाद मैं इसको लगाऊंगा मेरे water can पर तो यह देखिए मैंने नल को धोके यहाँ पर लगा दिया है और इसका pipe को भी धोके यहाँ पर लगा दिया है नीचे तो अभी स इसको बोटोल पर डालना है, तो बोटोल पर डाल देते हैं, तो देखिए आसानी से फिट हो जाता है, तो आभी मैं रेडी हूँ पानी निकलने के लिए, तो सिर्फ यहाँ पर प्रेस करना है, और पानी निकलना शुरू, देखिए, तो पानी निकल गया है, तो कितना आसान है, तो अगर आप वाटर कें यूज़ करते हैं, तो आपको यह वाला ओटोमेटिक वाटर डिस्पेंसर लेना ही चाहिए, और इसका जो प्राइस से एकदम सस्ता है, लेकिन बहुत ही काम का सीज़ है, तो अगर आपको यह लेना है, त तो आपको आज का प्रोड़क्ट यूसफुल लगा, अगर हाँ तो इस वीडियो को लाइक और सेयर कीजिएगा, और इस तरह के यूसफुल प्रोड़क्स के रिव्यूज देखते हैं के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, तो जल्दी से मिलते हैं एक दूसरे य